दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको फ्री डिश और dth से रिलेटेड बहुत सारी नॉलेज आपके साथ शेयर करता हूं और बहुत सारी प्रॉब्लम को आपको सॉल्यूशन देता
तो एक बड़ी गलती हम कनेक्टर को वायर के साथ अटैच करने में करते हैं।
हूं, जिसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। तो दोस्तों, ये टॉपिक उसी पर है, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। चैनल पर नहीं है तो Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लेना और ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अक्सर होता क्या है कि जब हम फ्री डिश या कोई भी dth को, एयरटेल हो, टाटा स्काई हो, किसी को भी हम घर पे लाते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो हम करते क्या है, ये वायर को, इस वायर को इस कनेक्टर के साथ अटैच करने में बहुत सारी गलतियां करते हैं। दोस्तों, अक्सर होता क्या है, अगर हम इसको गलत तरीके से हम लगाते हैं तो दिक्कत क्या आती है कि हमारे सेट ऑफ बॉक्स या ऊपर lnb ख़राब होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। जो आप देख रहे हैं कि इसमें एक बीच में एक सेंटर में एक वायर है, आप थोड़ा सा मैं इसको फोकस करके दिखाऊं, और इसके बगल में आप देख रहे हैं यहाँ पर अर्थिंग की वायर या न्यूट्रल की वायर इसमें बॉडी से बाहर से अटैच होती है। तो हम उसको किस तरीके से, हम इसको आज किस तरीके से अच्छी तरीके से फिक्स कर सकते हैं, चलिए बताता हूँ। छोटी सी वीडियो है, काफ़ी नॉलेजफुल होगी, पूरी वीडियो को ज़रूर देखना। तो यहाँ पर होता क्या है, इस तरीके से होती है। काफ़ी बार कई लोग क्या करते हैं, चाकू से छील छील के इसको इस तरीके से छील देते हैं और इस तरीके से किसी तरह भी जुगाड़ा करके इसको इस तरीके से लगा लेते हैं। देखिए, पहले मैं बताता हूँ किस तरीके से करते हैं लोग, और इस तरीके से लगा के इस तरीके से बाहर बाहर से अटैच करके इसको किसी भी तरह जुगाड़ा करके इसको मतलब लगा लेते हैं। दिक्कतें क्या आती हैं, या खुल जाता है या ढीला रहता है, वीक सिग्नल, नो सिग्नल की समस्या आती रहती है। दूसरी दूसरी सबसे बड़ी समस्या कैसे आती है, ये जो आप न्यूट्रल की वायर देख रहे हैं, ये यह इसमें से अटैच हो जाती है गलती से। तो इससे क्या होता है कि dth का बॉक्स या सेट ऑफ बॉक्स जो भी है, एयरटेल dth टाटा स्काई, वो ख़राब होने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि ये इसमें कम से कम अठारह वोल्ट से ऊपर का ही करंट रहता है। तो यहाँ पर अटैच हो जाता है, तो वहाँ पर डब्बे में शॉर्ट सर्किट की संभावना या नेटवर्क आईसी की सबसे ज़्यादा ख़राब होने की संभावना बढ़ जाती है। तो हमने करना क्या है, इसका राइट तरीका है, यहाँ पर आप या तो एक कटर लीजिए, देखिए दोनों तरीकों से बताऊंगा आपको। एक कटर ले लीजिए, कटर कटर से इसको इस तरीके से पहले कट कर लीजिए, फ्रेश कट कर लीजिए। कट कर लिया। कट करने के बाद जितने भी आपको ये साइड में वायर दिख रही है, आपने इसको हटा लेना है। देखिए, अगर आपके पास कटर नहीं है तो आपको क्या करना है, जैसे ये ऐसी ही वायर आपको मिली रहेगी, आप आपने अगर कोई भी एक चाकू है तो चाकू की मदद से यहाँ पर आपको करना क्या है, इस तरीके से कट कर लेना है चारों तरफ से। देखिए, चारों तरफ से आपने इस तरीके से कट कर लेना है। देखिए, बड़े ही ध्यानपूर्वक आप देखिएगा, यहाँ पर इस तरीके से आप कट करेंगे तो थोड़ा सा नीचे भी बच गया। देखिए, थोड़ा सा क्लियर दिखाने की आपको कोशिश करता हूँ, तो इस तरीके से आप कट कर लीजिए।
तो इस तरीके से कट करने के बाद ये वायर हमारी ऊपर से निकल जाएगी इस तरीके से। देखिए ये वाली वायर इस तरीके से निकल जाएगी। देखिए ये इस तरीके से कट कर लिया और किनारे भी जितने बचे हुए इनको भी हमने इस इस तरीके से कट करके निकाल लेना है। देखिए और बीच में जो साइड से जो वायर आ रही है आपको दिख रही होंगी, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो एक वायर है, इस तरीके से बहुत सारी वायर हमें देखने को मिलती हैं। उनको बीच में अटैच मत होने दीजिए, मेन वायर में अटैच मत होने दीजिए। चलिए जूम फोकस नहीं हो पा रहा है, चलिए मैं फोकस करके क्लियरली आपको दिखाऊं। तो इस तरीके से पहले मैं इसको कट कर लेता हूँ। तो देखिए ये अटैच हो गया। अब बीच में, अब सेंटर में देखिए, थोड़ा सा हम आपको जूम करके दिखाऊं तो जूम फोकस नहीं हो पा रहा। हाँ देखिए आप बीच में कोई भी वायर नहीं होनी चाहिए। चलिए आपको दिखाऊं तो इस तरीके से इस वायर, इस बीच वाले के साथ ये इस साइड की जो छोटी छोटी वायर है ये अटैच नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल साइड होनी चाहिए। देखिए अगर ये गलती आप करते हैं तो दिक्कत आपको बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो यहाँ पर आपको दिखाऊं तो काफ़ी जूम फोकस नहीं, हाँ देखिए, देखिए ये छोटी वायर बीच में अटैच नहीं होनी चाहिए। तो ये तो हो गया। अब करना क्या है, देखिए इतना करने के बाद ये वाला जो थोड़ा सा ऊपर से टेढ़ा है इसको सीधा कर लेते हैं। आप इसको किसी भी टूल्स की मदद से सीधा कर सकते हैं। और फिर उसके बाद अगर आपके पास इस तरीके इस तरीके का कनेक्टर है, देखिए इस तरीके का कनेक्टर है तो यहाँ पर रख लीजिए। सॉरी ये कनेक्टर का बॉडी को दबाने के लिए है, तो ये है कनेक्टर। अगर इस तरीके का कनेक्टर है तो आप इसको फंसा लीजिए, दूसरे तरीके का कनेक्टर है तो उसको भी आप सेम कनेक्टर के साइज एक जैसे रहते हैं। तो यहाँ पे करना क्या है, देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से फंसाने के बाद देखिए ये फंस चुका है, चारों तरफ से इसको दबा लिया। अब अब करना क्या आपने, यहाँ पर धीरे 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 इसको हिलाते हुए नीचे को प्रेस करना है। देखिए जितना मैंने कट करने के लिए बोला था ऊपर उतना ही कट करना है, लगभग ऊपर से इतनी वायर को कट करके अलग कर लेना है। तो यहाँ पर ज़्यादा कट मत कीजिए, वरना आपका जो यहाँ पर dth का या lnb का सॉकेट है वह मतलब वायर आगे अड़ जाएगी और लग नहीं पाएगा, मतलब बाहर बाहर ही अटैच होगा होगा। तो ज़्यादा अटैच आपने ज़्यादा नहीं कट करना है। तो इस तरीके से देखिए, इस तरीके से घुमाते रहिए घुमाते रहिए जब तक कि पूरा। इसके बाद भी एक छोटा सा काम आपने अभी करना होगा, तो वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और पूरा देखेंगे तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी। आधी आधी वीडियो देखते हैं फिर बाद में आप क्वेश्चन करते हैं तो ये गलत है। तो चलिए ये तो अटैच हो गया। अब ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा और इसको दबाना पड़ेगा। देखिए दब चुका है। अब जो ये बॉडी को दबाने के लिए है, इसको काफ़ी लोग फेंक देते हैं या इसको इग्नोर करते हैं, तो ये बॉडी को दबाने के लिए होता है। यहाँ पर इसको इस तरीके से प्लायर की मदद से बाहर बाहर से इस तरीके से दबा लेना है। देखिए ये हो चुका है।
देखिए कितना आसान तरीके से यह हो गया। और अंदर ज़रूर देखिएगा, अंदर सबसे ज़्यादा गलती इसी में लोग करते हैं। अंदर आपने देखना है, देखिए इस तरीके से अंदर सेंटर वाली जो वायर है, देखिए आपको पॉइंट कर देता हूँ, ये सेंटर वाली वायर है, इसके चारों तरफ कोई भी वायर नहीं होनी चाहिए। अगर आपको दिख रही है तो उसको इस तरीके से किसी भी नुकीली चीज़ से आपने घुमा के बॉडी में अटैच कर लेना है। साइड वाली जो साइड वाली वायर होती है पूरी बॉडी से अटैच होती है। तो आपने करना क्या है, इस तरीके से कोई नुकीली चीज़ घुमा के आपने अलग कर लेना है या बॉडी की ओर को डाल देना है। यहाँ पर बिल्कुल इतनी जगह खाली रहनी चाहिए, वाइट कलर की जो देख रहे हैं आप, यहाँ पर कोई भी छोटी वायर नहीं लगी रहनी चाहिए। अगर लगी रहती है तो आपका डब्बा खराब हो सकता है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद है। वीडियो छोटी ज़रूर थी लेकिन नॉलेजफुल थी। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, आप लाइक नहीं करते हैं, और शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। अच्छी लगी तो इसको शेयर ज़रूर करना। चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।